नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी को KHETI KI GYAN यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। मैं आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। तो किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में टाटा या फिर Rallis इंडिया लिमिटेड के koranda insecticide के बारे में बात करने वाले हैं। तो आज हम इस वीडियो में इसके बारे में ए टू जेड जानकारी जानने वाले हैं, जैसे कि इसमें क्या टेक्निकल देखने को मिलता है और ये इंसेक्टिसाइड हमारे फसल पर कैसे कार्य करता है और इसको हम हमारे फसल के किन किन चरणों में छिड़काव कर सकते हैं और ये किन किन कीटों को पूरी तरह नियंत्रित करता है, इसको हम किन किन फसलों में छिड़काव कर सकते हैं और इसके डोज, प्राइस और रिजल्ट टाइम के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आप वीडियो को अंतिम तक देखें और अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दे ऐसे कृषि संबंधित नई नई जानकारी सबसे पहले पाने के लिए। तो पहले हम इसके टेक्निकल के बारे में जानते हैं। तो टाटा का जो koranda insecticide है ये एक दो कीटनाशक का मिश्रण है। इसमें टेक्निकल है chloropyriphos 50% प्लस Cypermethrin 5% Ec। ये इंसेक्टिसाइड एक एमुल्सिफिएबल कंसंट्रेट के फॉर्म में आता है, मतलब एक तरल लिक्विड के फॉर्म में आता है। यह है सबसे बड़े रासायनिक समूहों ऑर्गेनोफॉस्फोरस और सिंथेटिक पायरेथ्रोइड समूहों का एक मिश्रित इंसेक्टिसाइड है जो हमारे फसल में कई तरह के अलग-अलग कीटों को एक ही साथ में नियंत्रित करता है। अब हम इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में बात करेंगे। तो koranda insecticide हमारे फसल पर मुख्यतः संपर्क और पेट क्रिया द्वारा कार्य करता है। इसमें जो टेक्निकल होता है chloropyriphos 50%, यह है एक नॉन सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड है। chloropyriphos अपने एंटीफीडिंग मतलब खाना विरोधी क्रिया से कीटों को मारता है और chloropyriphos हमारे फसल में न्यूरोटॉक्सिन के रूप में भी कार्य करता है। और इसमें जो दूसरा टेक्निकल दिया गया है Cypermethrin 5%, तो Cypermethrin पायरेथ्रोइड समूह का इंसेक्टिसाइड या फिर कीटनाशक है। यह कीटों के नर्वस सिस्टम में सोडियम चैनल को अचल करके कार्य करता है। koranda insecticide छिड़काव के बाद यह अपने संपर्क क्रिया से कीटों को पूरी तरह निष्क्रिय मतलब पैरालाइज्ड कर देता है, जिससे वो जो कीट होता है वो कुछ खा नहीं पाता है और चल नहीं पाता है और कुछ ही समय में वो जो कीट होता है वो मर जाता है, जिससे हमारे फसल पर कीटों का कम नुकसान देखने को मिलता है। अब हम बात करेंगे कि इस इंसेक्टिसाइड को हम हमारे फसल के किन किन चरणों में छिड़काव कर सकते हैं। तो koranda insecticide को हम फूलों के आने के अवस्था को छोड़कर अन्य अन्य सभी चरणों में इसका छिड़काव कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको Cypermethrin 5% देखने को मिलता है और Cypermethrin का फूलों पर थोड़ा बुरा प्रभाव देखने को मिलता है। और koranda insecticide को हम आज प्रिवेंटिव मतलब कीटों के संक्रमण से पहले भी हम इसका छिड़काव कर सकते हैं और आज क्यूरेटिव मतलब कीटों के संक्रमण के बाद भी हम इसका छिड़काव कर सकते हैं। यह दोनों परिस्थितियों में बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। अगर बात करें इसके टैंक मिक्स के बारे में, तो koranda insecticide को हम आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाले सभी कीटनाशक, फफूंदनाशक और प्लांटोनिक के साथ मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। अगर बात करें इसके रेन फास्टनेस मतलब बरसातीपन के बारे में, तो koranda insecticide छिड़काव के 3 घंटे के पश्चात अगर बारिश होती है तब भी हमको इसका अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। अब हम बात करेंगे कि इस इंसेक्टिसाइड को हम किन किन फसलों में छिड़काव कर सकते हैं? तो koranda insecticide को हम धान, कपास, चना, सोयाबीन, टमाटर, बीन्स, करेला के अलावा अन्य अन्य सभी प्रकार के अगर बात करें इसके कीटों के नियंत्रण के बारे में तो koranda insecticide धान के फसल में स्टेम बोरर, लीफ फोल्डर और ग्रीन लीफ हॉपर्स को नियंत्रित करता है और उसके साथ अन्य अन्य फसलों में caterpillars, American bollworm, spotted bollworm, pink bollworm, aphid, jassid, thrips और व्हाइट फ्लाई को नियंत्रित करता है। अब हम इसके डोज के बारे में बात करेंगे। तो किसान भाइयों, अगर आप इसका अच्छा रिजल्ट पाना चाहते हैं तो koranda insecticide को 30 एम एल प्रति 15 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करें और प्रति एकड़ 150 लीटर पानी में 300 एम एल मिलाकर छिड़काव करें। इससे आपका जो रिजल्ट है बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। और अगर बात करें इसके रिजल्ट टाइम के बारे में तो koranda insecticide का असर धान के फसल में लगभग 15 दिन तक देखने को मिलता है और अन्य अन्य फसलों में लगभग 7 से 10 दिन तक देखने को मिलता है। और अगर बात करें इसके प्राइस के बारे में तो koranda insecticide का जो 500 एम एल का पैकिंग है वो आपको 450 से 500 रुपये के अंदर मिल जाता है।